अस्सलाम वालेकुम students, I am your new teacher Amber. आज हम स्टार्ट करेंगे third chapter measure of central tendency. कल जो लिंक मैंने डाला था उसमें इसका इंट्रोडक्शन दिया हुआ है। ये सेम एज इट इज़ ही है, लेकिन ये कि अब आपको यहाँ पर ज़्यादा डिफाइन नहीं किया जाएगा क्योंकि फर्स्ट ईयर में आपको ये डिटेल में पढ़ा दिया गया है, ठीक है। कुछ ऐसे स्टूडेंट हैं जिन्होंने पहले स्टैट्स नहीं पढ़ी हुई, सो दैट्स वाई इन्होंने ये चैप्टर्स आपको आगे रिपीट किए हुए हैं, ठीक। तो अभी मैं इतना ज़्यादा डिटेल में भी नहीं जाऊंगी, कल की आपको मैंने जो वीडियो डाली थी उसमें सारी डिस्क्रिप्शन है, आप उसको एक दफ़ा दोबारा देख लें, ठीक है। अब सबसे पहले इसमें क्या दिया हुआ है, इंट्रोडक्शन। इंट्रोडक्शन में आप देखो यहाँ पर जो इसकी फोर्थ लाइन है उसमें इसकी डेफिनेशन दी हुई है। यहाँ पर the tendency of the observations to cluster in the central part of a data is called central tendency and the summary, summary value as a measure of a central tendency. अब इसका मतलब क्या है आपके पास? इसका मतलब होता है आपके पास कि जितनी भी आपकी वैल्यूज़ होती हैं उनका एक सेंट्रल पॉइंट होता है। Criteria of satisfactory average. Several types of average are defined to measure the representative or typical value of a set data or distribution. It is therefore desirable that the average should be. अब देखो आपके पास डिफरेंट इन्होंने पॉइंट्स दिए हुए हैं कि आपके पास कौन सी एवरेज सेटिस्फैक्ट्री होती है। सबसे पहले आपके पास है rigorously defined, defined based on all observation made, simple and understand and easy to interpret, quick and easily calculate. हमने
आपका फिफ्थ पॉइंट है amenable to mathematical treatment. Next आपके पास है relatively stable in the in the repeated sampling experiment, no no undelayed, not undelayed, undelay influenced by abnormally large and small observation. An average that possesses all or most of the conditions start, uh, stated above is considered a satisfactory average. ठीक है, अब आपके पास ये इन्होंने बता दिया कि आपके पास सेटिस्फैक्ट्री एवरेज होती क्या है। नेक्स्ट आपके पास टॉपिक है आपके पास type of average. Type of average में आप देखो आपके पास है arithmetic mean, median, mode, harmonic mean और ज्योमेट्रिक मीन। ठीक है, जो सबसे पहला टॉपिक हम पढ़ेंगे वो है हमारे पास अर्थमेटिक मीन। ठीक है, जिसको आप मीन भी कहते हो, ए एम से भी डिनोट करते हो। ठीक, अर्थमेटिक मीन में आपके पास होता क्या है? अर्थमेटिक मीन और simple mean is the most similar average. अब आपके पास देखो इसमें क्या है कि सबसे सिंपलेस्ट फॉर्म है आपके पास अर्थमेटिक मीन एवरेज निकालने की। लाइक आप जैसे आप सिंपल एवरेज निकालते हो, ये आपके पास अर्थमेटिक मीन वही है। मीन होता क्या है इसमें, इसका फॉर्मूला है आपके पास sum of all observation divided by number of observation. ठीक है, आप इसका देखो अगर आपके पास ये पॉपुलेशन में से इसको म्यू से डिनोट करेंगे, अगर ये सैम्पल्स में से तो इसे एक्स बार से डिनोट करेंगे। ठीक, लाइक आपके पास ये नीचे की एग्जाम्पल दी हुई है three point one, the marks obtained by nine student are given below. आपके पास जस्ट एक अनग्रुप डाटा है, कोई ग्रुपिंग नहीं हुई हुई, कोई क्लासेस नहीं दी हुई, आपके पास एक अनग्रुप डाटा दिया हुआ है, ठीक है, जिसमें आपने मीन निकालना है। सिंपल आपके पास ये वैल्यूज़ दी हुई हैं और नाइन वैल्यूज़ दी हुई हैं, इन्हें आपने ऐड किया और नाइन पे
यहाँ से आप लोग अपनी एग्जांपल देखो, एग्जांपल में आपके पास आंसर आया है फोर्टी, फोर्टी आपके पास आंसर है। देखो आप फोर्टी से आपके पास ज़्यादा वैल्यूज़ भी हैं, फोर्टी से छोटी वैल्यूज़ भी हैं, ठीक है। नेक्स्ट अब आपने ये करना है कि आपके एक्सरसाइज में जितने अनग्रुप डाटा के क्वेश्चन है मीन के, वो आप लोगों ने खुद सॉल्व करने हैं, ठीक है। ओके।